तो चले शुरू करते हैं आगे बढ़ने से पहले अगर आपको लगता है कि रोहित शर्मा बहुत बहतरीन बल्लेबाज हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों IPL 2023 का महा मुकाबला वानखेडे स्टेडियम में खेला जाएगा और यह मुकाबला शाम साधे तीन बजे से लाइट देख सकते हैं अगर मुंबई की बात करें तो मुंबई की कप्तान रोहित शर्मा बहुत ही बेस्ट फॉर्म में है और दूसरी और तिलक वर्मा इशान किसन बहुत ही शांदार फॉर्म में दिखाई दे रहा है अगर बॉलिंग की बात करें तो पीउश चावला लास्ट मैच में बहुत ही अच्छी बोलिंग की थी और उन्होंने तीन विकेट चटके थे सुनने में यह भी आया है कि सचिन तेंदुलकर के बेटे अर्जुन तेंदुलकर को भी टीम में शामिल किया जा सकता है और दूसरी और कोलकाता नाइट राइडर्स की बात करें तो कोलकाता नाइट राइडर्स का कप्तान निटीश राणा बहुत ही सुन्दर प्रॉम में है और उन्होंने पिछले कुछ मैचों में अच्छे पर्फॉर्मेंस किये हैं इसके अलावा वेंक्रेश अयर, रह्मानला, गुर्वाज, शार्दुल ठाकुर टीम की कमान संभाले हुए हैं और सबसे फेवरेट रिंकु सिंह उनके जल्बे आपको पता ही होंगे वह भी टीम के निचले बल्लेबाजों के साथ मैच जिताओं पारी खेल रहे हैं कोलकाता की बोलिंग की बारे में बात करें तो स्पीड स्टार उमेश यादव, लौकी फर्गुसन, टीम सौधी अच्छे फॉर्म में हैं स्पिनिन डिपार्टमंट में वरुन चकरवर्ती, सुएश शर्मा, सुनील नारायन ये तीनों काफी खतरनाक फोर्म में हैं जो किसी भी टीम को अकेले अपने दंपार हरा सकते हैं आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं और अभी तो रुको, क्लाइमेक्स अभी बाकी है कोलकता नाइट राइडर्स बना मुंबई इंडियन्स के बीच अब तक कूल 22 मुकाबले खेले गए हैं जिन्मी से 16 मुकाबले मुंबई ने जीती रहे और केवल 9 मुकाबला कोलकता नाइट राइडर्स ने अपने नाम की है आगे आपको बताते हैं दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 टीन कोलकाता नाइट राइडर्स दोनों टीमों में कौनसी टीम इस मैच को जीतेगी? कॉमेंट में जरूर बताएं कॉमेंट राइडर्स